दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं comparison between Philips BT3211 and this boat T200 trimmer. बताएंगे दोनों trimmer में किसका परफॉर्मेंस सबसे बेहतर है और दोनों trimmer में से आपके लिए कौन सा trimmer सबसे बेस्ट साबित होगा। तो मेक श्योर वीडियो को अंत तक देखिएगा जरूर। नमस्कार दोस्तों, हम हैं आपके अपने अभिषेक भैया, trimmerformen.in में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दोनों ही trimmer के फीचर्स बता देता हूं। फिलिप्स का BT3211 का टोटल चार्जिंग टाइम है 1 आवर, 1 घंटा चार्ज करेंगे तो आप इसको 60 मिनट्स तक यूज कर सकते हैं। इन the same time अगर हम बोट की trimmer की बात करें तो इसका भी चार्जिंग टाइम है 1 आवर और एक बार कंप्लीट चार्ज करेंगे तो इसको अप टू 120 मिनट्स आप यूज कर पाओगे। तो बैटरी बैकअप के मामले में आपको बोट के trimmer में डबल बैटरी बैकअप मिल जाता है as compare to Philips trimmer. हालांकि दोनों ही trimmer को आप corded as well as cordless भी यूज कर सकते हैं। फिलिप्स के trimmer में आपको मिलता है टोटल 20 सेटिंग्स, जो शुरू होता है 0.5 mm से लेकर के 10 mm तक, और सारे के सारे सेटिंग आप इस डायलर के हेल्प से वेरी इजीली एडजस्ट कर सकते हैं, जो मुझे काफ़ी सही लगता। अलग अलग कॉम्ब अलग अलग सेटिंग्स के लिए इस पर नहीं मिलता, बस एक ही कॉम्ब दिया हुआ है और इस एक कॉम्ब के हेल्प से आप टोटल 20 डिफरेंट सेटिंग में अपने बियर्ड को ट्रिम कर पाएंगे। इन the same time अगर हम बोट की बात करें तो इस trimmer में आपको ऑल टोटल मिलता है बस 4 डिफरेंट कॉम, जो कि है 3 mm, 6 mm, 9 mm and 12 mm। मतलब बस 4 डिफरेंट सेटिंग में आप अपने बियर्ड को ट्रिम कर पाएंगे और 4 डिफरेंट सेटिंग के लिए अलग अलग कॉम्ब इस पे दिया हुआ है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं राइट now इस पे 3 mm का कॉम्ब लगा हुआ है। अगर आप सेटिंग चेंज करना चाहते हैं तो भाई कॉम्ब को आपको यहाँ से बाहर निकालना पड़ेगा, अलग कॉम्ब फिर से लगाना पड़ेगा। तो ये है, मतलब 4 अलग अलग कॉम्ब दिया हुआ है। तो ये चीज़ मुझे उतना सही नहीं लगता। तो फीचर वाइज मुझे डेफिनेटली फिलिप्स का trimmer का जो डिज़ाइन है मुझे ये बेटर लगा। इसी के साथ साथ अगर हम बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो दोनों ही trimmer completely plastic build quality के साथ में आते हैं। बट कहीं ना कहीं अगर हम मजबूती की बात करें तो मुझे बोट का trimmer थोड़ा ज़्यादा मजबूत लगा as compare to Philips BT3211। इसके अलावा दोस्तों बोट के trimmer में IPX4 water resistant का सपोर्ट दिया हुआ है, जबकि फिलिप्स का trimmer जो है ये वाटर प्रूफ नहीं है। हालांकि इसकी ब्लेड को भी खोल करके आप वेरी इजीली पानी से क्लीन कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम ऑन that. इसके अलावा दोस्तों फिलिप्स के trimmer में आपको सिर्फ एक ब्लेड मिलता है, जबकि बोट के trimmer में बहुत सारे मल्टीपल अटैचमेंट मिलता है। मतलब बियर्ड के लिए आपको 2-3 ब्लेड अलग से मिलते हैं, फॉइल सेवर मिलता है, बॉडी के लिए अलग से ब्लेड दिया हुआ है। तो अगर आपने हमारा अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को जाकर देख लीजिएगा, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, एज वेल एज मैं आपको ऊपर आई बटन पर भी दे दूंगा, जहां मैंने डिटेल में बताया हुआ है कौन सा ब्लेड का क्या काम आता है। अब वक्त हो चुका है लाइव ट्रिमिंग टेस्ट का, लेकिन उससे पहले आपको बताना चाहूंगा ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। दोनों ही trimmer को हमने आप जैसे व्यूअर्स के रिक्वेस्ट पे बाय किया है बस रिव्यू करने के लिए, ताकि आप कोई गलत प्रोडक्ट बाय ना कर लो।
है ना। तो आप सभी से भी बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, दोनों ही trimmer में से जो भी trimmer आप खरीदना चाहते हैं दोनों का बेस्ट बाय लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है, तो प्लीज़ वहाँ से ले लीजिएगा, जहाँ से ये trimmer आपको सबसे सस्ते दाम में मिलेगी। इसी के साथ साथ थोड़ी सी सपोर्ट हमारे चैनल को भी हो जाएगी। अब चलिए बढ़ते हैं आगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं राइट now मेरा बियर्ड जो है वो काफ़ी लॉन्ग हो चुके हैं। तो सबसे पहले हम 3 mm के सेटिंग में दोनों ही साइड ट्रिम करके दिखाएंगे। तो ये वाला साइड मैं अभी BT3211 से ट्रिम करता हूँ और ये वाले साइड को हम बोट के trimmer से ट्रिम करेंगे, फिर आपको साइड बाय साइड कंपेयर करके दिखाएंगे। तो चलिए 3 mm के सेटिंग में लेके आते हैं अपने trimmer को। तो आप देख सकते हैं राइट now trimmer का जो सेटिंग है ये है 3 mm। Now let's the trim begin. So guys, जैसे कि आप देख सकते हैं ये वाले हिस्से को हमने फिलिप्स के trimmer से ट्रिम कर लिया है। अब ये वाले हिस्से को चलिए हम बोट के trimmer से ट्रिम करके आपको दिखाते हैं। तो मेरा जो बोट का trimmer है इस पर भी आप अगर आप देखेंगे तो 3 mm का सेटिंग इस पर लगा हुआ है। तो चलिए सेम सेटिंग पर भी हम ट्रिम करते हैं। अब चलिए पता करते हैं दोनों trimmer में से कौन सा trimmer आपको बेहतर क्लीन शेप वाली लुक दे देती है, मतलब जो लाइनिंग वगैरह होता है तो बेहतर लाइनिंग कौन सा trimmer आपको दे पाता है। तो इसके लिए हम फिलिप्स के trimmer का कॉम को चलिए यहाँ से कुछ इस तरह से बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरह से आप फिलिप्स के trimmer के कॉम को वेरी इजीली बाहर निकाल सकते हैं। और रही बात बोट की trimmer की, तो दोस्तों बोट के trimmer के साथ में आपको एक अलग सा ब्लेड मिलता है, इसको बोलता है प्रेसिशन कट ब्लेड। और ये है इसका प्रेसिशन कट वाला ब्लेड, आप देख सकते हैं, जिसके हेल्प से आप बहुत ही धीमी धीमी सेटिंग पे अपने ब्लेड को ट्रिम कर पाएंगे। तो चलिए इसको हम यहाँ पे कुछ इस तरह से लगा लेते हैं। तो अब ये वाले हिस्से को हम चलिए इधर का हिस्सा नीचे का हिस्सा को हम फिलिप्स के BT3211 से ट्रिम कर लेते हैं और ये वाले हिस्से को हम बोट के trimmer से ट्रिम करते हैं।
सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं फाइनली हमने अपने बियर्ड को पूरी तरह से ट्रिम कर लिया है और अभी अभी हमने अपने फेस को धो के आया है ताकि मैं आपको साइड बाय साइड कंपेयर करके दिखा सकूं। तो ये वाला हिस्सा आप देख सकते हैं हमने फिलिप्स का BT3211 से ट्रिम किया है। दोस्तों यूजिंग कॉम जो परफॉर्मेंस है, इतना स्मूथ परफॉर्मेंस है, इतना सुपर फास्ट परफॉर्मेंस है इस philips trimmer का। तो वहीं अगर बोट की बात करें तो भाई यूजिंग कॉम आपका बाल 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 फंसता है, तो ये चीज़ उतना अच्छा नहीं लगता। अदरवाइज परफॉर्मेंस तो भाई बोट का भी काफ़ी अच्छा है, बस बाल फंस जाता है, ये चीज़ मुझे बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं लगा। इसके अलावा दोस्तों अगर हम प्रिसिशन कट की बात करें तो आप देख सकते हैं फिलिप्स के trimmer से आप मिनिमम 0.5 mm का सेटिंग में ट्रिम कर सकते हैं और काफ़ी हद तक ये क्लीन करके आपको दे देता है। लेकिन अगर हम बोट की बात करें दोस्तों, definitely no doubt precision cut के मामले में definitely the winner is boat trimmer. आप देख सकते हैं कितना क्लीन आपको लगता है, बिल्कुल क्लीन कट आपको देखने को मिलता है। एज वेल आप नेक का भी देख सकते हैं, तो बहुत ही क्लीन शेप की तरह ये आपको ट्रिम करके दे देता है। तो क्लीन शेप वाले लुक के मामले में definitely winner is boat trimmer. अगर आप बियर्ड रखना चाहते हैं, बियर्ड वाला परफॉर्मेंस मुझे यूजिंग कॉम फिलिप्स का BT3211 का बेहतर लगा। अब दोस्तों सवाल ये उठता है दोनों में से आपको कौन सा trimmer लेना चाहिए। चलिए मैं आपको अपना फीडबैक आपको शेयर कर देता हूं। अगर आप एक ऐसा trimmer ढूंढ रहे हैं जो बहुत ही ज़्यादा स्किन फ्रेंडली हो, आपको बियर्ड रखना पसंद है, आप लंबे लंबे बियर्ड रखना चाहते हैं या फिर छोटे छोटे बियर्ड रखना चाहते हैं, मैं डेफिनेटली आपको फिलिप्स का BT3211 recommend करूंगा। बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस है इस trimmer की। इन the same time दोस्तों अगर आप अपने बियर्ड को हमेशा क्लीन रखना चाहते हैं, आपको बियर्ड रखना पसंद नहीं है, क्योंकि दोस्तों इसके साथ जो प्रिसिशन का जो ब्लेड है इससे बहुत ही बेहतरीन क्लीन शेप वाली लुक मिल जाता है। जो नॉर्मल ब्लेड आता है उस पर कॉम लगा करके ट्रिम करते तो बहुत ही बार आपके बाल फंसता है, तो मैं वो वाला आपको उतना रिकमेंड नहीं करूंगा टू बी फ्रैंक। बट अगर आप एक ऐसा trimmer ढूंढ रहे हैं जिससे आपको बेहतर क्लीन शेप वाले लुक मिल जाए, एज वेल एज एक ऐसा trimmer ढूंढ रहे हैं जिससे आप अपने बॉडी के हेयर को भी रिमूव कर सकते हैं, ऑन that case definitely आप boat trimmer के साथ में जा सकते हैं, आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। तो बस यही था आज की इस वीडियो में, जो भी मैंने महसूस किया आपको अपने सारे फीडबैक शेयर कर दिए हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोनों trimmer में से जो भी trimmer आपको लेना है प्लीज़ मेरे भाई वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से बाय कर लीजिएगा, जहां से ये trimmer आपको सबसे सस्ते दाम में मिलेगी। इसी के साथ साथ थोड़ी सी सपोर्ट हमारे चैनल को भी हो जाएगी।
Channel video पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and also hit the bell icon. मिलते हैं आप सभी से हम नेक्स्ट वीडियो पे। Thanks for watching.